Hello everyone, मेरे नाम है Vivek Chani और आप देख रहे हैं Aspire Facelift आपके सामने घडिया और साथ Side Figure की अगर मैं बात करूँ तो कुछ जादा Changes आपको देखने को नहीं मिलेगें जी हाँ ये जो Alloy Wheels है ये जरूर चेंज हुए हैं Machine Cut Although नहीं आया है बढ़ हाँ 15 इंची के Profile जरूर जरूर की है पहले 14 इंची के Profile थे Side में ही Integrated है इसके Indigators ORVM के अंदर Oops I'm Sorry So ये जो आप देख रहे हैं अभी Handles Door Handles वो भी Color ही है Body Color के साथ में आपको यहाँ पर आते हैं और हाँ यहाँ यहाँ पर Chrome की जरूर Finishing दी गई है यहाँ पर Figo Aspire का आपको Logo मिलता हूँ नजर आएगा यहाँ पर Titanium TDCi यानि के यह Diesel Variant अभी आपके सामने कड़े है नीचे से आपको जो है Dual Profile देने की कोशिश किया गया है नीचे जो है आपको Dual Tone Black Finish मिलेगी चलिए दुबार से Side Profile में आजाए इंटीरेट में बटने से पहले थोड़ असा Engine Specs देख ले थे हैं अल्दो अब तीसरा Engine Option भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है और भी हम साब देखी चुके हैं यहाँ पर टर्णी इंटीरेटर भी जो Engine Option है वो तीन Option में आब आ रही है 1.2 L के पेट्रोल इंजन 1.5 L के डीजल इंजन और 1.5 L के पेट्रोल इंजन जो आपने Echo Sport में देखे हैं यह तीनों ही इंजन आपने Except 1.2 L जो है वो आपने Echo Sport में देखे हैं 1.2 आपने Freestyle में देखे हैं अगर यहाँ पर Headline Unit की बात करूँ तो Black Smoke Treatment यहाँ पर दिया गया है Projector Headlamps and LED DRLs completely missing है जो Foglum Unit है उसमें भी Chrome की Plating दी गई है जैसे कि आप देख सकते हैं आपर Insert जो है वो Chrome Insert है और जो Grill देख रहे होना है इसमें भी आपको Finishing मिलेगी Silverish यानि के Chrome की Flishing मैं इसको Honeycomb Structure तो नहीं कहूँगा बढ़ हाँ मैट treatment जरूर यहाँ पर हलकी सी आपको नजर आए की नीचे जो है एडम वो भी थोड़ा सा पतला है और यहाँ पर देखिए तो फ्रंट लुक में थोड़ा सी चेंजिस तो आए है फॉर्ड का यहाँ पर लोगो दिखाई दे रहा है आपको और चलिए थोड़ा सा और साइड में चलने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा लोग जो हैं यहाँ पर जादा है और यह देखिए साइड प्रोफाइल से आप दु वो अच्छे हैं 1.2 लिटर का जो इंजन है वो ड्रागन सीरीज इंजन है और फिलाल आप उसको फ्रीस्टाइल में देखते हैं तो यह रहे हैं अमिट सर और यह रिकॉर्ड कर रहे है और यहाँ पर आप देखो के पियानो फिनिशिंग दी गई है रियर के इंटिरियर में और काफी है तक बीच कांबिनेशन ही आपको मिलेगा और यह देखें बीच और ब्लैक डूल टोन मिलेंगे आपको फ्रेंट में बाकी पूरा जो बैक्राउंड है वो आपको या फिर मैं कहूं पूरे जो इंटिरियर से वो आपको बीच कलर कंबिनेशन के ही मिलेंगे मैं पहुज़ादा कुछ नहीं हो, आम रेस्ट से बताऊंगा अभी, हाँ, you get enough of leg room याँ पर, leg room पहले से भी इसमें कोई समस्या नहीं थी, बट अभी भी कोई समस्या नहीं है, leg room के वाल में थोड़ा सही है, बट yes है, height room जरूर मैं कहूंगा, थोड़ी head room में, शिकायत है मेरे end स बट चले ठीक है, यह भी cover up हो जाएगी, और अब देखें, यह रहे interior आपके सामने, नीचे आपको इस events rear में नहीं मिलते हैं, unlike desire, और यह जो interiors हैं, सेम आपने freestyle में देखें हैं, figo में भी मिलते देखें, interiors हैं, जो center console है, वहाँ पर आपको 6.5 inch का infotainment system, जो sing 3 beast है, वो ज थोड़ा सा देखते हैं यहाँ पर, जो interior की plastic quality है, वो सेम है, IRVM मिल, एक बार electronic आगया है, automatic, और यहाँ पर आपको vanity mirror देखने को मिलेंगे, साथी साथ आपको driver side भी vanity mirror दिया गया है, साथी साथ card holder भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, चलिए बाहर निकलने की गोशिश करते ह अंडर थाई support, Ford में कभी भी problem नहीं है, leg room देखिए, अच्छा है, तो थोड़ा सा move करेगी शायद गाड़ी हैं पर, यह लोग थोड़ा सा आगे करना चाहते हैं गाड़ी को, and he is, you know, moving the car ahead, थोड़ा सा आगे, शायद journalist को problem हो रही हैं पर, anyway, हम लोग बाहर निकलते हैं और दुबारे से rear profile की तरफ आते हैं, rear profile में, although 365 liter की आसपास का यहां पर आपको boot space मिलता है, and there you go with the boot, और boot में कोई changes नहीं है, same boot space आपको मिलती है, इसमें कोच changes नहीं मिलेंगे, हाँ, जो ऊपर की illumination है, वो आपको जरूर पिछली variant में मिलता था, इसमें भी आपको illumination मिलत Anyway, आप interiors के तरफ बढ़ते हैं, finally I got a chance to be inside, ingress करने में कुछ खासी समझ से आपको यहां पर नहीं होगी, so ingressing, ingress किया, यह देगे 3-spoke steering wheel, it is the same steering wheel which you see in freestyle, फिगो पुराने वाली एसपाय है, तम कंडूर के साथ में मांट्स किये गे हैं, आपर steering पर ही, और यह रा 6.5 इंच क इसके बटन से नीचे दिये गए है, यह रापका gear knob, gear lever पे भी pianos finish दी गई है, not really a pianos finish बट हाँ कुछ rubberish finish दरूर है, और यह practicality को बढ़ाते हुए, आपको यहां पर cup holders मिलते हैं, बहुत सारे cup holders और चोटी cavities यहां पर दी गई है, armrest completely missing है, anyway, यह रे coin holder यहां पर coins रख सकते ह engine starts off button इस बार introduce कर दिया गया है, instrumental cluster जो है, वो पुराने वाली figo जैसा ही आपको लगेगा, काफियत तक silverish treatment दी गई है, और freestyle वाला ही instrumental cluster आपको यहां पर मिलता है, बीच में M.I.D.A., left side में RPM meter, तो यह रा SYNC 3 technology based 6.5 inch infotainment system, यह सेम system आपने freestyle में भी देखा है, और यह रहे आपके lights, तो vanity lights भी, although यह भी आपको halogen inspired ही मिलेंगे, जो इसका glove box है, वो illuminated तो है, but उसमें आपको cold glove box नहीं मिलता है, so this is really sad, anyway, ask our guru and this guy from Ford lovers, यह रहा ORVM के controls, so you can switch from here, अब बात करते हैं, lights की, चो light system है, वो right side में हमेशा ford देती है, lights के controls and electric IRVM, again, गाड़ी के बाहर हम लोग आ चुके हैं, फिर से side profile पर ही बहुत से लोग हैं busy इस ताइम, okay, so I will say 5.5 lakh rupees में start होई है, इल्टीर काफी पहले जैसे ही है, कुछ उमने जादा खास improvement नहीं हुग है, हाँ, front से थोड़ा look आपको appealing लगेगा, क्रोम inserts बहुत सारी चगहां हैं, यह हैं जादा बहुत सारी जुछ सारी से तार्वरी क झाल झाल